Hello friends, welcome in Rashmi's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कद्दू या लौकी के कोफ्ते बनाने की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी होता है और इसे घर में बनाना बहुत ही आसान है। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरी रेसिपी पे अपने कमेंट्स ज़रूर लिखें। कद्दू का kofta बनाने के लिए मैं यहाँ पे 400 ग्राम कद्दू ली थी, जिसे अच्छे से धोकर बारीक साइड से कद्दूकस कर ली हूँ। कद्दू को बारीक साइड से कद्दूकस करेंगे तो kofta एकदम चिकना बनेगा। बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती, दो छोटा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, दो छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर, दो छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, दो छोटा चम्मच धनिया का पाउडर, आधा छोटा चम्मच रोस्टेड जीरा का पाउडर, आधा छोटा चम्मच क्रश की हुई काली मिर्च में रखी हूँ, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला का पाउडर और चौथाई छोटा चम्मच मैं यहाँ पे अजवाइन ले ली हूँ। नमक मैं टेस्ट के अनुसार यूज करूँगी। एक छोटा साइज़ प्याज बारीक कटा हुआ, एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई, दो से तीन लहसुन बारीक कटा हुआ और आधा इंच अदरक बारीक कटा हुआ मैं ली हूँ। मैं यहाँ पे पाँच से छः बड़े चम्मच बेसन ले ली हूँ। दो medium size प्याज जिसका मैं पेस्ट बना ली हूँ और दो medium size टमाटर का मैं पेस्ट बना ली हूँ। तीन से चार बड़े चम्मच Mustard oil सब्जी बनाने के लिए और मैं यहाँ पे छौंक के लिए एक छोटा चम्मच जीरा, एक तेज़पत्ता और एक सूखी लाल मिर्च को मैं तोड़ के रख ली हूँ। मैं सभी इंग्रेडिएंट और उसका मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ। और kofta को deep fry करने के लिए Refind oil. कद्दू का kofta बनाने के लिए मैं सबसे पहले कद्दूकस किए हुए कद्दू में से पानी निकाल लूँगी। ये देखिए, हाथों से इस तरह से प्रेस करके कद्दू में से पानी निकाल लें। कद्दू में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है। इस तरह से पानी निकाल कर kofta बनाएंगे तो kofta का शेप एकदम अच्छा आएगा। सारे कद्दू से इसी तरह से मैं पानी निकाल लूँगी। कद्दूकस किए हुए सारे कद्दू में से मैं पानी निचोड़ ली हूँ। अब इसे मैं एक मिक्सिंग बॉल में डाल दूँगी और अच्छे से मिक्स करूँगी। अब इसमें मैं बारीक कटे हुए प्याज, हरी मिर्च, अदरक और लहसुन डाल दूंगी। आप अदरक और लहसुन का पेस्ट भी इसमें डाल सकते हैं, पर काट के डालेंगे तो टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। और अब इसमें मैं सूखे मसाले डाल दूंगी। हल्दी का पाउडर मैं डाली आधा छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा धनिया का पाउडर डाली मैं, गरम मसाला का पाउडर, रोस्टेड जीरा का पाउडर और क्रश की हुई काली मिर्च को मैं डाल दी। थोड़ा सा अजवाइन मैं हाथों में इस तरह से मलकर छिड़क दी। अजवाइन डालेंगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और नमक मैं डाल दूंगी टेस्ट के अनुसार। और अब इसे बाइंड करने के लिए मैं इसमें दो से तीन बड़े चम्मच बेसन डालकर अच्छे से मिक्स करूंगी।
तीन चम्मच बेसन डालकर मैं इसे मिक्स की हूँ। इसमें थोड़ा मॉइस्चर और है, इसलिए मैं इसमें दो बड़े चम्मच बेसन और डालकर मिक्स करूँगी। एक साथ सारा बेसन ना डालें, बेसन ज़्यादा हो जाएगा तो kofta soft नहीं रहेगा और मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। kofta बनाने के लिए हमारा डो बनकर तैयार है। अब इसमें मैं बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती डाल दूँगी। हरी धनिया की पत्ती डालकर kofta बनाएंगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। kofta बनाने के लिए डो तैयार है। अब मैं एक एक करके kofta बना लूँगी। ये देखिए, हाथों के बीच में इस तरह से गोल करके, ये देखिए गोल शेप का kofta तैयार है। इसी तरह से ये देखिए kofta का शेप एकदम परफेक्ट आया है। इसी तरह से सारे कोफ्ते को मैं बनाकर तैयार कर लूँगी। सारे कद्दू से मैं kofta बनाकर तैयार कर ली हूँ। अब मैं इसे deep fry करूँगी। कोफ्ते को deep fry करने के लिए मैं कढ़ाई में Refind oil डालकर उसे गर्म की हूँ। अब इसमें मैं एक एक करके कोफ्ते को डाल दूँगी। Kofta को डालने के बाद फ्लेम को मैं लो मीडियम पे कर दूँगी। Kofta को लो मीडियम पे ही पकाएं, नहीं तो ये ऊपर से पक जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। और इसे मैं गोल्डन ब्राउन करके निकालूंगी। लो मीडियम फ्लेम पे कुछ देर तक एक साइड पकाने के बाद कोफ्ते को पलट दें। कोफ्ते को पलट पलट कर दोनों साइड गोल्डन ब्राउन करना है। ये देखिए kofta गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब मैं फ्लेम को लो पे कर दूंगी और एक एक करके kofta को निकाल लूँगी। ये देखिए ये कितना खूबसूरत दिख रहा है। इसी तरह मैं सारे कोफ्ते को तल लूँगी। सारे कोफ्ते को मैं deep fry करके निकाल ली हूँ। ये देखिए kofta एकदम चिकना बना है और इसका शेप भी एकदम गोल गोल आया है। अब मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए kofta ऊपर से क्रंची और अंदर से एकदम soft तैयार हुआ है। अब मैं इसकी करी बनाना स्टार्ट करूँगी। करी बनाने के लिए मैं कढ़ाई में तीन से चार बड़े चम्मच Mustard oil डालकर इसे गर्म की हूँ। अब इसमें मैं जीरा, सूखी लाल मिर्च और तेज़पत्ता डाल दूँगी और पकने दूँगी। जीरा पक गया है। अब इसमें मैं पिसे हुए प्याज का पेस्ट डाल दूँगी और इसे मिक्स करूँगी। प्याज का पेस्ट डालकर मैं लो मीडियम फ्लेम पे इसे दो तीन मिनट तक भूनूंगी। प्याज को मैं लो मीडियम फ्लेम पे दो तीन मिनट तक भून ली हूँ। अब इसमें मैं अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी और लो मीडियम फ्लेम पे ही मैं इसे दो तीन मिनट तक भून लूँगी। प्याज, अदरक और लहसुन को मैं अच्छे से भून ली हूँ। अब मैं फ्लेम को लो पे कर दूँगी और इसमें सूखे मसाले डालूँगी। आधा छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर मैं डाली, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच मैं यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, इससे सब्जी का कलर अच्छा आएगा पर वो तीखा नहीं होगा। एक छोटा चम्मच धनिया का पाउडर मैं डाल दी और इसे लो फ्लेम पे मैं दो तीन मिनट तक भून लूँगी।
प्याज और सूखे मसाले अच्छे से भून गए हैं। अब इसमें मैं टमाटर का पेस्ट डाल दूँगी और नमक डाल दूँगी मैं टेस्ट के अनुसार। नमक थोड़ा अंदाज से डालें, नमक कोफ्ते में भी है और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। टमाटर डालकर मसालों में अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं फ्लेम को लो मीडियम पे करके इसे ढक दूँगी और दो से तीन मिनट तक पकने दूँगी। दो तीन मिनट तक मैं मसालों को ढक के पकाई हूँ और उस बीच में मैं इसे एक बार मिक्स की हूँ। अब मैं इसमें फिर से एक बार अच्छा सा स्टर देने के बाद बचे हुए सूखे मसाले डाल दूँगी। जीरा का पाउडर मैं डाली और क्रश की हुई काली मिर्च डालूँगी और इसे लो मीडियम फ्लेम पे दो तीन मिनट तक भूनूँगी। मसालों को मैं कुछ कुछ देर पर चलाते हुए भून ली हूँ। ये देखिए मसालों से तेल बाहर आ रहा है। अब मैं इसमें एक अच्छा सा स्टर देने के बाद ग्रेवी के लिए इसमें पानी डाल दूँगी। मेजरिंग कप से मैं एक कप पानी डालकर इसे मिक्स की। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी आप अपने टेस्ट के अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं और मैं इसे मिक्स करूँगी। करी में मैं मेजरिंग कप से एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाली हूँ और फ्लेम को अब मैं लो मीडियम पे कर दूँगी और इसे ढककर पहला बॉयल आने तक पकाऊँगी। ग्रेवी में बॉयल आ गया है। अब मैं इसमें एक अच्छा सा स्टर दूँगी और इसे ढककर लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक पकने दूँगी। चार मिनट हो गया है, मैं ढक्कन को हटाई। ये देखिए करी कितना खूबसूरत दिख रहा है। अब इसमें मैं एक अच्छा सा स्टर देने के बाद गरम मसाला का पाउडर डाल दूँगी और एक एक करके सारे कोफ्ते को डाल दूँगी। kofta डालकर मैं इसे इस तरह से मिक्स की और अब मैं इसे ढककर दो तीन मिनट तक पकाऊँगी ताकि कोफ्ते में करी और मसालों का टेस्ट अच्छे से चला जाए। kofta को डालकर दो तीन मिनट तक मैं करी में पका ली हूँ। अब मैं इसमें एक अच्छा सा स्टर दूँगी और बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती छिड़क कर मैं फ्लेम बंद कर दूँगी और इसे ढक दूँगी। थर्टी सेकेंड हो गया है। ये देखिए कद्दू का kofta curry बनकर तैयार है। अब मैं इसे सर्व करूँगी। कद्दू का kofta curry बनकर तैयार है। मैं इसे धनिया पत्ती से गार्निश की हूँ। ये देखने में बहुत ही खूबसूरत और खाने में बहुत ही टेस्टी है। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।